Hello friends, a very warm welcome to all of you to the Success Educator. आज की इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं Indian Economy का चैप्टर नंबर वन। तो आज से जो है हमारी Indian Economy भी हम स्टार्ट कर रहे हैं, साथ में जो है पॉलिटिकल लेक्चर्स और हिमाचल दर्पण के जो जीके है वो हम कवर करते चलेंगे। नए स्टूडेंट जो है यहाँ पे टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको किसी भी लेक्चर से रिलेटेड पीडीएफ चाहिए तो वहाँ पे आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। नए स्टूडेंट जो है चैनल को Subscribe कर लें, क्योंकि इसी तरह से हमारी वीडियोस चलती रहेंगी, आती रहेंगी। और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा गाइस, क्योंकि इसके थ्रू जो है आपको नोटिफिकेशन आपके फ़ोन तक मिलते हैं। लाइक करिएगा अगर सेशन पसंद आए, और कमेंट कर सकते हैं आपके जो भी सजेशन है मेरे लिए, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। देखिए दोस्तों, Indian Economy की बात करेंगे क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी सारे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो पहले बात करेंगे करैक्टरिस्टिक्स Indian Economy की। Indian Economy को हम एग्रेरियन Economy भी बोलते हैं, mixed economy भी बोलते हैं और डेवलपिंग Economy भी बोला जाता है। एग्रेरियन, एग्रेरियन Economy क्यों बोला जाता है? क्योंकि अगर आप देखेंगे तो भारत में जो है 54.6% जो पॉपुलेशन है वो एग्रीकल्चर में एंगेज रहती है दोस्तों। तो काफ़ी हम बोल सकते हैं मोर देन 50% जो पॉपुलेशन है भारत की वो सारी की सारी जो है यहाँ पे एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व रहती है। तो इसलिए जो है हमारी कैसी Economy है, एग्रेरियन Economy है। कभी ऑप्शन में आएगा तो आप यहाँ पे टिक करिएगा। इसके बाद कभी भी आपको इकट्ठे ऑप्शन ये नहीं आएँगे कि एग्रेरियन Economy है, mixed economy है और डेवलपिंग में, इनमें से एक जो है ऑप्शन में आएगा, राइट। और इस बार जो है आपने देखा होगा कि इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अनएम्प्लॉयमेंट पे क्वेश्चन आया था कि सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट कैसी होती है, जीओए के एग्जामिनेशन में आपको पूछा गया था, तो वहाँ पे भी आपका आंसर क्या होना चाहिए था, एग्रीकल्चर, क्योंकि सीजन बाय सीजन क्या चेंज होते हैं, एग्रीकल्चर चेंज होता है, राइट। तो यहाँ पे आपका आंसर वो होना चाहिए था। दूसरी बात, mixed economy बोला जाता है, क्यों बोला जाता है? क्योंकि आपको यहाँ पे पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर जो है आपस में काम करते हुए देखने को मिलेंगे। हमारा प्राइवेट सेक्टर भी है, प्राइवेट कंपनीज भी है और पब्लिक एंटरप्राइजेज भी हैं, राइट। तो ये जो है हमारी mixed economy इसलिए बोला जाता है। देखिए 1991 के बाद जो है एलपीजी रिफॉर्म्स आए थे, जो कि आप बोलते हो लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, ठीक है। तो उसके बाद से जो है प्राइवेट सेक्टर को भी जो है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पावर दे दी गई और पब्लिक सेक्टर प्राइवेट सेक्टर अब जो है आपस में काम करते हैं, ठीक है। इसलिए जो है हमारी Economy कैसे है, mixed economy है और डेवलपिंग तो हम हैं ही, आप सभी को मालूम है, राइट। तो क्वेश्चन किस बेसिस पे पूछे जाते हैं, मेरा पढ़ाने का तरीका वैसा है, ठीक है, क्योंकि अगर आप प्रीवियस ईयर के पेपर देखोगे तो Economy से कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फैक्चुअल स्टैटिक में से पूछे जाते हैं, करंट इवेंट में से आपको एक Indian Economy नहीं पूछी जाती, खासकर हमीरपुर बोर्ड के एग्जामिनेशन में।
चलो आगे चलेंगे। देखिए नेशनल इनकम जो होती है इसको कौन जारी करता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो नेशनल इनकम जो है भारत की, इसको नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस जो है, ऑर्गेनाइजेशन जो है, ये जो है यहाँ पे लाती है, ठीक है। एनएसओ के द्वारा जो है यहाँ पे नेशनल इनकम शो की जाती है इंडिया की। तो ये जो है छोटी-छोटी बातें स्टैटिक में से पूछी जाती हैं। उसके बाद हम बीपीएल के बारे में डिस्कस करेंगे गाइस। बीपीएल होता है आपका below poverty line. Below poverty line जो है रंगराजन कमेटी थी एक, इसके थ्रू जो है इनकी सिफारिश पे बीपीएल लाया गया था। बीपीएल में क्या रहता है, बिलो पॉवर्टी लाइन में क्या रहता है कि अभी तक जो है भारत में 22% जो है बिलो पॉवर्टी लाइन जो है अभी पॉपुलेशन इतनी हमारी कवर करती है। तो पूरे इंडिया में 22% जो है वो बिलो पॉवर्टी लाइन है इस वक्त। और इसके बाद अगर हम रूरल और अर्बन को डिवाइड करें तो रूरल में जो है 25.7% जो है यहाँ पे बीपीएल पॉपुलेशन देखने को मिलेगी और 13.7% जो है अर्बन में आपको ये पॉपुलेशन देखने को मिलेगी। तो इस तरह से आपको डिविडेशन मालूम होना चाहिए। एटलीस्ट आपको ये मालूम होना चाहिए कि 22% जो है भारत में बिलो पॉवर्टी लाइन जो है पॉपुलेशन। इसके बाद एम्प्लॉयमेंट इंडिया में कैसी है गाइस, तो याद रखना स्ट्रक्चरल एम्प्लॉयमेंट है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इस, इस बार जो है आपको खासकर वहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था रिलेटेड टू योर एग्रीकल्चर। तो यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट जो होगी स्ट्रक्चरल टाइप की होगी। अनएम्प्लॉय या फिर हम बोले एम्प्लॉयड कौन होता है, एक पर्सन जो कि 273 डेज़ काम करता है 8 घंटे डेली, तो उसको हम बोलेंगे वो पर्सन एम्प्लॉयड है गाइस, ठीक है। 273 डेज़ जिसको काम मिल रहा है 8 घंटे का डेली, तो उसे हम बोलेंगे वो पर्सन एम्प्लॉयड है, राइट। तो ये डेफिनेशन भी आपको मालूम होनी चाहिए। आगे चलते हैं और बातें करते हैं, जैसे कि पॉपुलेशन की बात करें इंडिया की तो 121.07 करोड़ जो है हमारी पॉपुलेशन है एज़ पर 2011 सेंसस। 2021 में जो है अभी सेंसस होने थे, अभी देखते हैं कि कोरोना चल रहा है, अभी शायद ही इस बार जो है आपके सेंसस हों, कुछ बोल नहीं सकते, लेकिन जो है यहाँ पे हम बात कर रहे हैं 2011 के अकॉर्डिंग की, ठीक है। और परसेंटेज के हिसाब से जो है 17.5% जो है पॉपुलेशन कवर करता है पूरे वर्ल्ड का, और सिर्फ जो है 2.42% लैंड एरिया पे जो है ये पॉपुलेशन कवर होती है गाइस। आप खुद देखिए तो पॉपुलेशन कितनी ज़्यादा है और लैंड एरिया कितना कम है भारत का, अगर हम वर्ल्ड के अकॉर्डिंग बात करें, उससे कंपेयर करें, okay. Indian economy further divide होती है गाइस तीन सेक्शन में, तीन सेक्टर में, पब्लिक सॉरी प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी। प्राइमरी सेक्टर हमारा एग्रीकल्चर कवर करता है। मैंने आपको पहले बताया कि 54.6% जो है आपकी पॉपुलेशन यहाँ पे एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व है। तो हमारा प्राइमरी सेक्टर क्या है, हमारा एग्रीकल्चर है।
सेकेंडरी में आपकी आती हैं इंडस्ट्रीज़, मैन्युफैक्चरिंग और इलेक्ट्रिसिटी। देखिए एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि इलेक्ट्रिसिटी किस सेक्टर में आती है, तो आपको कन्फ्यूजन हो सकता है कि टर्शरी में आता है कि सेकेंडरी में आता है। तो याद रखना इलेक्ट्रिसिटी भी हमारे सेकेंडरी सेक्टर में आता है, इंडस्ट्री, मैन्युफैक्चरिंग और इलेक्ट्रिसिटी। टर्शरी में आपका आता है transport, communication and services, right. तो ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन आपकी टर्शरी में आती हैं, बाकी जो है यहाँ पे इंडस्ट्री, मैन्युफैक्चरिंग, इलेक्ट्रिसिटी सेकेंडरी में और प्राइमरी में आपका एग्रीकल्चर आता है। देखिए एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि बेस्ट इंडिकेटर कौन होता है हमारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट का, यानी कि हमारी इकोनॉमी डेवलप कर रही है हमें कैसे पता चलता है, तो ये हमारी पर कैपिटा इनकम जो होती है गाइस इससे पता चलता है। पर कैपिटा इनकम जितनी ज़्यादा होगी मीन्स आपकी इकोनॉमी उतनी ही ज़्यादा डेवलप हो रही है, राइट। तो पर कैपिटा इनकम से पता चलता है किसी कंट्री की इकोनॉमिक डेवलपमेंट। अब ये देखिए दोस्तों, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एग्रीकल्चर प्रोडक्शन जो होती है उसमें देखिए कॉफ़ी होता है, टी होता है, रबर होता है, इस तरह से जो है एक बोर्ड बनाए गए हैं अलग अलग। तो उनके हेडक्वार्टर देखेंगे, कॉफ़ी बोर्ड का है आपका बेंगलुरु में जो कि कर्नाटका में आपको देखने को मिलेगा। टी बोर्ड जो है वेस्ट बंगाल में है, रबर का जो है केरला में है, टबाकू का जो है आंध्र प्रदेश के गुंटूर में है, स्पाइस बोर्ड का जो है केरला में देखने को मिलेगा और इंडियन ग्रेप प्रोसेसिंग जो है आपका पुणे महाराष्ट्र में देखने को मिलता है और मीट और पोल्ट्री फाइनली जो है आपका दिल्ली में। तो इसको जो है आप देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ लिए जा सकते हैं, राइट। आगे चलते हैं, अब हम बात करेंगे एग्रीकल्चर और लैंड डेवलपमेंट के बारे में। यहाँ से क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पॉलिटी का जो है स्लाइड मेरे से गलती से लग गया है, आई एम सॉरी। आगे चलते हैं, देखिए कमर्शियल क्रॉप्स क्या होती हैं ये आपको मालूम होना चाहिए। कमर्शियल क्रॉप्स वो क्रॉप्स होती हैं जिसका ट्रेड किया जाता है प्राइमरी तौर पे, जो हम सेल्फ यूटिलाइजेशन के लिए ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते और उनका ट्रेड ज़्यादा किया जाता है, वो जो है हमारी oil seeds, sugar crops, fibre crops होती हैं, नारकोटिक क्रॉप्स और बेवरेज क्रॉप्स। तो ये हमारी कमर्शियल क्रॉप्स होती हैं, oil seed, sugar, fibre crops, narcotics और बेवरेज क्रॉप्स, राइट। अब आगे चलते हैं msp पे। msp क्या होता है? Minimum support price. Minimum support price लागू कौन करता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये agriculture cost and price commission, तो ठीक है, तो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के अंडर आता है ये agriculture cost and price commission, इसके द्वारा जो है मिनिमम सपोर्ट प्राइस रखा जाता है। अब मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या होता है दोस्तों, देखिए ये गवर्नमेंट के द्वारा द्वारा अनाउंस किया जाता है। जैसे कि आपकी अगर फसल अच्छी नहीं है, उसका प्राइस जो है मार्केट में कम है, तो गवर्नमेंट क्या करती है, एक मिनिमम प्राइस रख देती है कि हाँ इतना प्राइस आपको मिलेगा ही मिलेगा अगर आपकी जो है मार्केट में इस या, या फॉर एग्जांपल आपकी वीट की, राइस की, इसकी वैल्यू जो है डाउन चल रही है, लेकिन गवर्नमेंट क्या करेगी, उसको msp पे खरीदेगी, यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस पहले से ही रख दिया जाएगा कि इससे नीचे अगर मार्केट वैल्यू अगर इसकी जाती है क्रॉप की, फिर भी हम जो है एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे इसको खरीदेंगे, राइट। तो आई होप आपको ये चीज़ें मालूम हैं। इसके बाद पूछा जाता है green revolution के बारे में। green revolution जो है इसके साथ दो नाम जुड़े हैं, डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग और एम एस स्वामीनाथन, ठीक है। तो कई बार ऑप्शन में जो है आपको इनमें से दो, एक नाम पूछे जाएंगे, डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग भी इसके साथ जुड़े हैं और दूसरे जो हैं एम एस स्वामीनाथन, ओके। तो फादर ऑफ green revolution भी इन्हें बोला जाता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि green revolution में कौन सी क्रॉप्स कवर होती हैं और कौन सी नहीं कवर होती हैं। अब थोड़ा सा डीप जाना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन किसी भी तरह से आपको पूछ लिया जा सकता है। green revolution के अंदर हाई यील्डिंग वैरायटी के जो क्रॉप्स रहती हैं गाइस वो इन्वॉल्व होती हैं, जैसे कि आपकी राइस, वीट, मेज़ और ज्वार। और इसमें कवर कौन सी नहीं होती है, बार्ली, रागी और मिलेट्स। तो याद रखना जो आपकी बड़ी क्रॉप्स हैं, हाई यील्डिंग वैरायटी क्रॉप्स हैं, जैसे कि राइस होता है, वीट, मेज़, ये ज़्यादा तौर पे जो है उगाया जाता है, तो इसे इसमें green revolution में ये इन्वॉल्व होता है, राइट। और रागी, बार्ली और मिलेट्स जो है इसमें इन्वॉल्व नहीं है। आगे चलते हैं, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट कब आया था, ये क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा आपको, और टू थाउजेंड थर्टीन में ही आया था guys. National food security act क्या बोलता है गाइस, ये कवर करता है पचहत्तर परसेंट जो है आपका रूरल पॉपुलेशन को, फिफ्टी परसेंट जो है आपका अर्बन पॉपुलेशन को। ये क्या बोलता है कि आपको प्रोवाइड करवाना है सब्सिडाइज राशन, सब्सिडाइज फूड जो है आपको प्रोवाइड करवाना है। सेवेंटी फाइव परसेंट रूरल एरिया में कवर करता है, फिफ्टी परसेंट जो है पॉपुलेशन को कवर करता है अर्बन में, ओके। तो सब्सिडाइज आपको फूड मिलेगा कहाँ पे, टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स में, राइट। जो आपके डिपो जैसे आप बोलते हो, ठीक है, वहाँ पे जो है आपको ये फूड मिलता है सब्सिडाइज रेट पे। तो ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट दो हज़ार तेरह के तहत बातें की गई हैं। इसके बाद बात करेंगे white revolution की। green revolution का नाम आपने देखे, अब white revolution के साथ जो है ये किसके साथ जुड़ा है, मिल्क के साथ जुड़ा है, राइट। और इसके तहत जो है एक ऑपरेशन फ्लड भी चलाया गया था उन्नीस सौ सत्तर में, ठीक है। नाइनटीन सेवेंटी में जो है एक ऑपरेशन चलाया गया था जिसका नाम था operation flood, that is related to your milk production. तो लार्ज स्केल पे मिल्क प्रोडक्शन हुआ था उस समय। और फादर ऑफ white revolution किसे बोला जाता है, डॉक्टर वर्गीस कुरियन को। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जाता है, डॉक्टर वर्गीस कुरियन को जो है फादर ऑफ white revolution बोला गया है। इसके साथ yellow revolution किसको बोलते हैं, ऑयल सीड का जो प्रोडक्शन होता है उसको। और ब्लू रेवोल्यूशन किसे बोला गया, फिशिंग के मैसिव प्रोडक्शन को, राइट।
आगे चलते हैं। नेशनल एग्रीकल्चर इंश्योरेंस स्कीम कब लागू की गई थी? या दोस्तों ये आपको मालूम होना चाहिए, ये अक्टूबर 1900 जो है या 1999 में जो है यहाँ पे नेशनल एग्रीकल्चर इंश्योरेंस स्कीम को लाया गया था। तो डेट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, जो इंपॉर्टेंट स्कीम्स रहती हैं वो मैं आपको बताता चलूँगा। तो ये था आज का लेक्चर गाइज, मैंने छोटा लेक्चर लिया है। आप मुझे बता सकते हैं कि आपको लेक्चर कैसा लगा। अगर इसी प्रकार की आपको आने वाले समय में और भी लेक्चर चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।